प्रेंट्स वर्जिकेंड बेलकम बेकिन माइट विप चनल दोस्तों मैं हुआ कर्षपंड और आप देख रहे हैं यूनिक्स विलेनी में यह क्याट से एल्फ यूनिक्स आप सब को पता है कि मंडे से बिल्डिंग इंफॉर्मेशन मॉडलिंग की बैच स्टार्ट होने वाली उस बैच को कैसे जॉइन करेंगे और BIM में क्या-क्या आपको आना चाहिए यह सारा चीज इस वीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं वीडियो को लास तक देखेगा और बाद में आपको मुझे अगर आपको कोई कुश्चिन भी होता है तो प्लीज कमेंट वाक्स में कुश्चिन भी दीजेगा अधर्वाइस मेरे से आप पर्सेनल कॉंटेट कर सकते हैं सो फ्रेंड्स बिल्डिंग इन्फॉर्मेशन मॉड्लिंग में हम लोग इस कोर्स में फाइव सॉफ्टेर सीखने वाले हैं कौन कौन से फाइव सॉफ्टेर पहला है आपका रेविट आ रेरा, समेशन ड्राइंग, वरकिंग ड्राइंग, इस्ट्रक्चरल डिटेलिंग किस तरीके से क्लाइंट को देना है वो देखने वाले हैं इसमें हम लोग सेक्शन और एलिवेशन को कॉप्लीट समझने वाले हैं cost estimation means quantity take off कैसे निकालते हैं means कोई भी building है उसके लिए costing कितना उसका प्रोजेक्ट पे cost लगने वाला है still कितना लगने वाला है, cement कितना means estimation का complete part उसके अंदर देखने वाले है उसके अंदर हम लोग देखने वाले है walkthrough means nervous work के अंदर time के साथ walkthrough देखने वाले है proper किस तरीके से walkthrough होता है साथ ही साथ BIM के लिए क्या-क्या strategies follow करना पड़ता है तो BIM strategy के बारे हम लोग discuss करेंगे कि यह strategies follow करने पड़ते हैं BIM के background में जो 2D है इसका deep में आप सब समझेंगे कि 2D के exactly अंदर क्या-क्या चीज़ आती है 3D के अंदर क्या-क्या आती है 4D, 5D, 6D और 7D की deep discussion करने वाले हम लोग कि इसके अंदर क्या-क्या exactly होने वाला है room के standard sizes क्या-क्या रखने वाले हम लोग वो भी हम लोग discuss करेंगे कि living room इतने का, drawing room इतने का parking area इतना, frontage area इतना, back इतना, setback बोलते हैं उसको setback इतना और side side कितना देना ही है यह सब कुछ हम लोग discuss करने वाले है इसके अलावा भी बहुत कुछ है जो मैं अभी एक साथ तो नहीं explain कर सकता है बट बहुत से चीज़े है जो हम लोग नई चीज़े सीखने वाले है इसके अंदर means software plus concept है यहाँ केवल software नहीं है और please अगर कोई भी केवल software पढ़ने के लिए आ रहा तो मत आना मेरे पास क्योंकि मैं केवल software कभी नहीं पढ़ाता हूँ आप सबको पता है मैं software के साथ manual concept add करता हूँ अगर मैं steel structure पढ़ाऊंगा Revit structure के अंदर उस टाइम पे मैं steel के connections के बारे में भी बताऊंगा कौन कौन से type के connection मार्केट में होते हैं वो भी आप से discuss करने वाला हूँ कौन सा section कहां पर use होना चाहिए means eye section कहां channel section कहां क्यों क्योंकि अगर आपको पता है कि angle section यहां use करेंगे तो आप proper जाके यहां use कर सकते हैं बट आपको पता ही नहीं है तो कभी आप कुछ भी steel लेंगे कभी कुछ भी steel लेंगे गलत करेंगे Lapping कहां पर column में कितना software में तो बताएंगे बताएंगे कि देखो यह software में इस तरीके से rev structure में provide कर देते हैं but exactly कहां पर Lapping provide करते हैं practically कितने पर क्या size पर provide करेंगे कितना provide करेंगे Lapping क्यों provide करेंगे Lapping यह सारे concept भी हम लोग software के साथ सीखने वाले हैं तो यह हमारा जो beam का course है अच्छे ही अभी तक है और कोशी यही रहती है कि 99% अपना 100% दो 99% अपना 100% मिस कुछ तो होंगे जो ऐसो होगे नहीं आँ मुझे वो नहीं मिला जो मुझे चाहिए था एक परसें में मान सकता हूँ 99% में अपना 100% देने की पूरी कोशिस करता हूँ दोस्तों और इस batch का जो fee रखा है आपने बहुत ही कम रखा है पहले था कि ठीक इतना fee रखेंगे बट कोबीट के वोजा से मुझे भी पता है सबकी situation बहुत खराब है सो मैंने only 12,000 रुपीज इसके fee रखे हुए कितने 12,000 रुपीज और उसमें भी मैंने आपको EMI का option दे दिया है तो आपको अगर problem है तो दो टाइम में आप पेमेंट कर सकते हो WhatsApp नमबर है मेरा 9792-6212121 उसमें आके आप मेरे से slabs ले सकते हो साथे साथ आपको payment करने के लिए Google पे phone पे same number है करके आप screenshot भे सकते हो मैं आपको group में add कर दूँगा जितने भी लोग group में add नहीं होए वो लोग आ जाएंगे फट आफट और एक और benefit है इस course का वो यह है दोस्तों कि आप सब को पता होना चाहिए यूनिक सिविल की जो वेबसाइट है प्रॉपर तयार हो चीकि प्रोफेशनल वेबसाइट आपको lifetime के लिए वहाँ पर अपने वीडियो एकसेस कर सकते हो यानि आप जो भी course में सीखोगे उसका वीडियो वहाँ पर आपको डाल दिया जाएगा आपका अपना आपके पास वीडियो एकसेस रहेगा बैक करके फिर से सुनिए बैक करके फिर से सुनिए जैसे भी आपको comfort है उससाब से आप perfect सीख सकते हैं तो हमारी पूरी कोशिस है कि हम अपना best दें आपके भी तरप से हमें best चाहिए तो उसके लिए अगर मैं इतने बड़े initiative ले रहा हूँ इस course को लोग कितने like आपको पता होना चाहिए 1 lakh, 2 lakh में लोग कर रहे है उस course को मैंने 12,000 में इसलिए रखा है 12,000 में रखने के बाद कई लोग के माइंड में आता होगा इतना सस्था कैसे तो उसका reason ही है दोस्तों कि मैं online और मैं खुद पढ़ाता हूँ तो मुझे किसी भी teacher को कुछ pay नहीं करना है आप सबको पता है मैं अपने room में बैठके online teaching करता हूँ तो मुझे कोई भी area दिखाने की जरूरत नहीं है प्लस मैं चाहता हूँ कि ज्याद से ज्यादा लोग अभी एक तो हालत खरावे सबकी तो help भी हो जाए आपका help मैं करूँगो तो definitely आप मेरी help करोगे इसी source के साथ मैंने start किया है अब आपके support की जरूरत है प्लीज वीडियो को इतने लोगों तो पहुचा देना कि जितना हम अपना 100% देना चाहते हैं मैं उसका 200% देने की पुरी कोशिस करूँ यानि और भी content में उसके अंदर add करूँ और आपको बहुत मजाए हम लोग एक साथ लबग तीन से चार मेने का course रह गई है तीन मेने मैंने ideally माना हुआ है बट मुझे लगता है चार मेने तक जा सकता है सो तीन से चार मेने तक हम लोग बहुत कुछ सीखने वाले हैं सो जुड़ जाए मेरे साथ भरोसा रखिए आपको अपना 100% दूँगा और 100% देने के साथ आपको आगे भी मैं help करूँगा किस तरीके से portfolio बनाना है किस तरीके से resume बनाना है किस तरीके से सामने वाले को convince करना है किस तरीके से cover letter बनाना है वो सब कुछ मैं इसके अंदर बताऊंगा means आपका हमारे साथ daily talk बना रहेगा so definitely अगर आप test करते हैं और एक गंटा morning में यह morning का time हम देने वाले हैं 7.30 to 8.30 approximately 9 सबोस सकते हैं 7.30 to 8.30 हमारी class की time ही रहेगी और आदे गंटे मैं उसके अलावा रखता हूँ कि सेशन के बाद आपको जो questions पूछना हो questions भी आप पूछ सकते हो मेरे से तो बहुत मज़ा आएगा अगर आप लोग जुड़ते हैं और definitely आप काफी लोग जुड़ चुके अललेडी बस इस वीडियो को मेरे बनाने का परपस यह था कि जितने लोग अभी बचे हैं जिनके माइंड में है कुछ वो मेरे वार्षेप पर आके मुझे कॉंटेट कर ले क्योंकि मैं कितने लोगों को तक कॉंटेट कर पाऊंगा मेरे पास इतनी बड़ी कोई टीम नहीं है एक थावी तो अभी ओभी नहीं है हिस्त में कुविट के हो जैसे मैं नहीं कर पाऊंगा तो आपको करना पड़ा थोड़ा इनिसेटिव आप लीजे थोड़ा में लेता हूं मिलता है नेस वीडियो में जैहें जै भारत